हेलो एवरीवन, आज हम Preamble के बारे में जानेंगे। तो कई बार संविधान की प्रस्तावना से संबंधित क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं और उसमें एक्चुअली क्वेश्चन रहता है कि कौन सा वर्ड किस पहले आया है indian constitution के Preamble में, कौन सा बाद में आया है, और भी कुछ उससे संबंधित प्रश्न आते हैं, तो हम उनको आज इस वीडियो में जानेंगे। तो ये है indian constitution का Preamble. तो कई बार पूछ लिया जाता है कि इस Preamble का स्रोत क्या है, तो पंडित नेहरू के द्वारा लाया गया उद्देश्य प्रस्ताव इस Preamble का स्रोत है। और एक क्वेश्चन और आता है कि भाई जो ये संविधान का भाग है कि नहीं, तो, तो बेरूबारी केस 1960 में तो एससी ने कहा था कि ये संविधान का भाग नहीं है, लेकिन 1973 में Kesavananda Bharati versus state of Kerala के भाग में एससी ने कहा कि ये संविधान का जरूरी अंग है। और फिर पुनः जो 1980 का केस हुआ एल आई सी इंडिया के, उसमें ये फिर से एससी ने दोहराया कि हाँ ये संविधान का बहुत ज़रूरी अंग है। तो इस तरह से ये कुछ चीज़ें हैं जो संविधान की उद्देशिका के बारे में आपको निश्चित तौर पर पता होनी चाहिए। और एक चीज़ और है कि पंडित नेहरू ने इसको पॉलिटिकल टूथ कहा था, मतलब राजनीतिक दांत, और के एम मुंशी ने राजनीतिक कुंडली कहा था। तो ये क्वेश्चन है जो सामान्यतः प्रस्तावना से बारे में पूछे जाते हैं। और फिर इसमें जो वर्ड आए हुए हैं जैसे कि समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतंत्रात्मक, तो उनका क्रम पूछ लिया जाता है कि वो किस क्रम में आए हैं। और कई बार ये पूछ लिया जाता है कि कौन-कौन से वर्ड उसमें आए हैं, तो एक कोई बाहरी वर्ड दे दिया जाता है और पूछ लिया जाता है इनमें से कौन नहीं है, तो हम पहले मुझे पता होना चाहिए इसमें कौन-कौन से वर्ड हैं। तो ये सारे इसमें वर्ड हैं, आप लोग देख लीजिए ऊपर से नीचे। संप्रभुता, समाजवादी है इसी क्रम में। एक्चुअली इनको याद करना थोड़ा इस क्रम में टिपिकल है, तो इसके लिए एक तरीका है वो हम देख लेते हैं, उसके बाद आप इसको आसानी से याद कर सकते हैं। तो ये वो तरीका ये है कि एस क्यूब के डॉक्टर ने जूली से फ्रेंडशिप करी। तो एस क्यूब मतलब तीन एस मतलब सोवरेन, सोशलिस्ट और सेकुलरिज्म। तो सोवरेन मतलब वो संप्रभु होगा, वो अपने निर्णय लेने में खुद सक्षम है, वो किसी दूसरे देश द्वारा बाध्य नहीं करा जाएगा कि हाँ कि तुम यही निर्णय लो। सोशलिस्ट सामाजिक आप सभी लोग जानते हैं। सेकुलरिज्म मतलब पंथ निरपेक्ष, राष्ट्र विशेष का कोई पंथ नहीं है, धर्म नहीं है, उसके लिए सारे धर्म समान है। डेमोक्रेटिक रिपब्लिक मतलब कि जो यहाँ की जो शासक होगा वो जनता द्वारा चुना जाएगा, ना कि राजशाही शासन व्यवस्था होगी। जेयू मतलब जस्टिस, तो जस्टिस तीन तरह के हैं, सोशल सामाजिक मतलब इकोनॉमिक मतलब आर्थिक और पॉलिटिकल मतलब राजनीतिक। यह भी हाल ही में पीसीएस के प्री एग्जाम में पूछा गया है, तो आप इसको ध्यान रखें, जरूरी है। एल से मतलब लिबर्टी से हम इसको याद कर सकते हैं, तो लिबर्टी आप थॉट है, एक्सप्रेशन है और बिलीफ है, तो ये वर्ड इसी क्रम में आए हैं। और फिर एफ आर से मतलब फ्रेटर्निटी है, तो जो फ्रेटर्निटी होगी तो निश्चित तौर पर व्यक्ति की गरिमा होगी, और व्यक्ति की गरिमा होगी तो राष्ट्र की एकता और अखंडता भी होती। तो फ्रेटर्निटी, यूनिटी और इंटीग्रिटी, तो ये वर्ड इस क्रम से ऐसे आपको आसानी से याद हो गए हैं। तो आइए जान लेते हैं कि इससे कौन-कौन से संबंधित प्रश्न एग्जाम्स में पूछे गए हैं। तो ये हमने एक ही क्वेश्चन उठाया है जो सी पी ओ आठ का है, और ऐसे ही स्टेट पी सी एस के कई एग्जाम से पूछा गया, आर आर बी के एग्जाम से पूछा गया, तो सेम ऐसे क्वेश्चन रहता है। तो आप ये मैंने एक ही क्वेश्चन उठा लिया, उसी से समझा देते हैं। तो संविधान की प्रस्तावना में भारत को कहा गया है, तो ऑप्शन अगर देखा जाए तो आप समझ सकते हैं कि सबसे ज़्यादा इसमें खेल है कि कौन सा शब्द किस क्रम से आया है। तो सबसे पहले सॉवरेन है, फिर सोशलिस्ट है, जो मतलब एस क्यूब मैंने तीन एस बताए थे, तो इसमें से दो एस आपको मिल रहे हैं ऑप्शन नंबर डी में। तो यही ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाता है, सही हो जाता है, बाकी से कोई मतलब ही नहीं है। तो ओके, थैंक्स, आज के लिए इतना ही।